कि आपका स्वागत है एक बार फिर से हम लोग पढ़ेंगे आज पैरा सिटीजम को हम यह टॉपिक कवर कर रहे हैं क्लास 12 की NCRT का सेक्षन जिसमें हम पॉपुलेशन और पॉपुलेशन इंट्रेक्शन की बात कर रहे हैं ठीक है तो टुड़े वी आर गोईंग टुटेड़ी आज हम लोग पढ़ेंगे पैरा सिटीजम के बारे में क्लियर है इसके पहले आमने कंपटीशन और प्रिडेशन के बारे में पढ़ा है डीटेल में उसकी वीडियो शारी एक साथ पूरी प्लेलिस्ट में लगेंगी आट-दस वीडियो जो भी होंगी इसके बाद आपको कुछ भी इधर उदर से देखने की जरूरत नहीं पढ़ेगी आपकी मर्जी है आप देखें दस जगह देखें लेकिन देखने की जरूरत नहीं तो पैरा सिटिजन पर आते हैं तो मीनिंग क्या है कि इसमें एक और्गिनिजम ए होता है ठिक है यह दूसरे और्गिनिजम बी पे क्या करता है क्या करता है आके चिपक जाता है आके चिपकता है बाहर भी चिपक सकता है और ओपनिंग से जैसे माउथ है किसी भी तरीके से इस पक सकता है अगर बाहर की सर्फेस पर चिपकेगा इसको हम बोलेंगे एक्टो और अगर अंदर जाता है पॉडी के तो इसको बोलेंगे एंडो थीक है समझ रहा हैं कि नहीं अब ये चिपक रहा है इससे न तो चिपक किस लिए रहा है चिपक किस लिए रहा है फूड के लिए में परपज है कि ये और्गनीजम डाइरेक्टली कहीं से नूट्रीशन डिराइब नहीं करता है यह nutrition कहां से derive करता है दूसरे organism के बाहर चिपक के या दूसरे organism के अंदर शरीर के अंदर जाके ठीक है कहने का मतलब यह A जो है यह parasite है जो किसी दूसरे organism के ऊपर क्या करता है dependent होता है completely feeding के लिए ठीक है समझ रहें कि नहीं और जो B है जिसके ऊपर यह dependent है इसको बोलते हैं host host and parasite का relationship ठीक है parasitism के अंदर में आता है यहाँ पे predation और parasitism में थोड़ा difference है जो कि हमने पहले भी बताया है फिर से मैं बता रहा हूँ पहरा side जो होते है usually they are small in nature किसके compare में small होते हैं host के compare में अरे भाई आप अपने को देख लो आपके सर में जूएं होती हैं सबके में नहीं किसी किसी के में होती हैं किसी के बॉड़ी के अंदर जो इसकैरी का infection हो सकता है किसी के बॉड़ी के अंदर फीता क्रीमी ठीक है जिसको टेप वर्म या फ्लैट वर्म के करेटेगरी में आते हैं इनका infection हो सकता है एक नदर से क्या सकतिन होते हैं आपके बॉड़ी में यूट-ट्री जटे रिलेशनज ही पाता है और पैरासाइट क्या होते हैं अपना nutrition derive करते हैं basically क्या करते है nutrition derive करते हैं और दूसरा क्या है shelter रहने का जगह चाहे सरीर के ऊपर हो चाहे सरीर के अंदर clear है considering that the parasite parasitic mode of life ensures free lozing and meals यही मैंने बताया free lozing and meal lozing का मतलब shelter meals का मतलब nutrition या food यही है parasitism में clear है कि नहीं अब host and जो parasites होते हैं इनका relationship बड़ा specific होता है ऐसा नहीं कि सारे parasite किसी भी host के ऊपर जा के चिपक जा रहे है नहीं ऐसा नहीं होता है यहाँ पर भी वही वाली काण ही होती है एक दूजे के लिए यह गहरा सुने है कि नहीं एक दूजे के लिए आज करके नई generation के जो लड़के लड़किया है वो बहुत इसमें बहुत ज़्यादा belief करते हैं और उस चक्कर में कि आपने पढ़ाई लिखने हैं और बाकी सारी चीज़े जो है ने छोड़ देते हैं ठीक है एक दूजे के लिए और उसके कहानी कुछ बनती नहीं है लेकिन बना देते हैं वो लोग क्योंकि आपके लिए यह पीक टाइम है समझ रहे ना आपके लिए यह क्या है पीक टाइम अगर इस टाइम पे आपने समय को बर्बाद किया समय आपको बर्बाद कर देगा इस बात को जानिए यह खाली कहने की बात नहीं है यहीं सच है तो एक दूजे के लिए मतलब host and parasitic relationship are very very specific, तो अगर मान लिजिए host parasite से बचने के लिए कुछ evolve करता है, अपनी body के अंदर कुछ नई चीजे लाता है, जिससे इसको ये लगे कि host जो है, मतलब parasite जो है इसके उपर attack नहीं कर पाएगा तो parasite को उस टाइम के बाद करता है, यह तुम अगर evolve करोगे ना, तो हम भी evolve कर जाएंगे, समझ रहें कि नहीं, तो यहाँ पे ऐसा देखा गया है, यहाँ पे core evolution होता है, core evolution का मतलब है, parasite, parasite and host, both are evolving, पहले host evolve करता है, इससे बचने के लिए बाद में parasite evolve करके फिर से relationship develop कर लेता है, समझ रहें ना, तो इस चीज़ को ध्यान रखियेगा, clear है, many parasites have evolved to be the host specific, maximum, बहुत सारे ऐसे हैं, जो host specific है, they can parasitize only a single species of host, जहां पे यह obligate relationship बन गया, यह obligate relationship जो बना, obligation, जहां पे develop हो गया, specificity आ गई अगर, तो अगर host मरा, तो parasite गया, बस यहीं कहानी है, समझ रहें ना, अगर host मरा, तो parasite गया काम से, इसी में जहां पे specificity होती है, यहीं पे हमको क्या देखने को मिलता है, poor evolution देखने को मिलता है, कहने का मतलब host and parasite both evolved, both evolved to stay, to remain, stay together, simple सी बात है, that is, if the host evolved special mechanism for rejecting or resisting the parasite, the parasite also evolved mechanism to counteract and neutralize them, समझ रहें कि नहीं, जैसे अगर आपने कुछ कांड किया या नहीं किया, आपके against में किसी ने F.I.R. F.I.R. फाइल कर दी, first information report, कहां पर? पुलिस थाने में, ठीक है, किसी ने किया, A. ने आपके against में F.I.R. फाइल कर दिया, आपने कुछ गलती की थी नहीं की थी, उसको खुननस्तिया आप से कर दिया, तो आप immediately जैसे information आपको लगती है, आप जाके तुरंट क्या करते हैं, counter F.I.R. करते हैं, counter F.I.R. और counter F.I.R. अगर logical है और reasonable है, तो obviously बात है, यह F.I.R. null and wired हो जाएगा, प्लेयर एक नहीं, similarly यहाँ पर चीज़ें है, जैसे ही host evolve करता है, और पहरा side को पता चल गया, है कि यह host evolve कर लिया है और हमको यह reject करने के लिए किया है इसने, यह हमको रजिस्ट करने के लिए कि हम उसे चिपक ना पाए, then parasite also evolved to the level so that it can maintain the relationship with the host, clear है, okay, in order to be successful with the same host species, समझ रहे न, इसलिए evolution हुए, आभी मैंने इसी को बोला, in accordance with their lifestyle, paracides evolve special adaptation, भाई, शरीर के अगर अंदर वो जा रहा है, जैसे हमने फीता क्रीमी की बात किया है, स्कैरिस की बात की, तो उसको आपको लगता है कि बहुत सारे sense organ की जरूरत है, अरे बाई, sense organ की तब न जरूरत है, जब वो सरीर के बाहर ऐसे पड़ा हुआ घूम रहा है, सरीर के अंदर चला गया है, तो जितने भी unnecessary चीज़े हैं, ठीक है, unnecessary चीज़े, वो सब क्या होंगे, खतम हो जाएंगी, loss हो जाएगा, तो loss of unnecessary sense organs, presence of adhesive organs या suckers, सरीर के अंदर है, ठीक है, माली जी, यहाँ पर गुसा, तो यहाँ पर यह है, जिसके यह पास नहीं है, सकर्स होंगे, जिसके थूरू यह क्या करेगा, ऐसे होस्ट से पहले चिपकेगा, addition करेगा, intestine है, माली जी, intestine का parasite है, इसको हम endoparasite बोलेंगे, intestine के अंदर है, तो यह क्या करेगा, पहले, cling करेगा, cling, चाहे किसी भी तरीके से, clinging करेगा, मतलब addition करेगा, जो body के surface है, और addition करने कवाद जो suckers होंगे, यहाँ से, nutrition जो है, क्या करेगा, uptake करेगा, चिक है, और suckers to cling on the host, loss of digestive system, इसको digestion की जरूरत है क्या, नहीं भाई, यह already digested material जो blood से suck करके nutrition निकाल रहा है, इसको digestive system की जरूरत नहीं है, हाँ, इनकी जो reproductive capacity होती, बहुत ज़्यादा होती है, high reproductive capacity, and यह point आपको याद रखना है, तीक है, क्योंकि यहीं पूछेगा, the life cycle of parasite are very complex, तीक है, it's complex actually, reason क्या है, मतलब हर case में नहीं, लेकिन बहुत सारे cases में आपको दिखेगा, कि एक life cycle complete करने के लिए, मतलब कोई parasite x है, तो इसको पूरी life cycle complete करने के लिए, पता चला, intermediate host की ज़रूरत पढ़ती है, और intermediate host जो होते हैं, एक से ज़्यादा हो सकता है, simple, so, it's complex, because it involves one or two intermediate host or vector to facilitate the parasitization of its primary host, primary host मान ले जिए इसका ये है, ठीक है, c, तो c तक पहुँचने के लिए, ये पहले a तक जाएगा, a से b पर पहुँचेगा और b से फिर c पर पहुँचेगा, यहीं ये बोल रहा है, ठीक है, यहीं ये बोल रहा है, तो इस case में ये क्या हो गया, complex हो गया, समझ रहे नहीं, so, primary host से चिपकने के लिए, relationship develop करने के लिए, यहाँ पर दो या दो से ज़्यादा intermediate host भी हो सकते हैं, the human liver fluke, जिसको फैसी कोला या फैसी ओला बोलते हैं, अट्रिमेटोर पैरासाइट, depend on two intermediate host, snail and office, देखेंगे, क्वेस्चन है बाबा, liver fluke के दो intermediate parasite का नाम बताईए, क्या है, snail, घोंगा और fish, ठीक है, to complete its life cycle, malaria parasite, यह हमने पढ़ा है, cardiovascular system में पढ़ा है, नहीं पढ़ें, तो फिर से पढ़ेंगे, malaria parasite जिसको हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, प्लाज्मोडियम, malaria parasite is known as, plasmodium, y-vex, most commonly, और brain fever जिससे आता है, plasmodium, क्या है, falsiferum, तो यहाँ पे species क्या है, plasmodium, प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम, को ले जाने का कौन काम करता है, mosquito, कौन mosquito, एनफिलीज, ठीक है, female एनफिलीज, मादा, एनफिलीज, मच्छर, ठीक है, यह इसको ढोग के ले जाने काम करेगा, अपनी celery gland में, celery gland में, उसके बाद जैसे बलड सक करेगा, बलड सक करने के बाद क्या करेगा, यह ड्रॉप कर देगा, आपको या हमको मच्छर काट रहा है, माल लो, वो मलेरियल पैरासाइट लेके घूम रहा है, तो जैसे हमारे बाडी के अंदर इंसर्ट करेगा, पियर्स करेगा, उसी समय से लेवरी gland से यह प्लाजमोडियम निकल के हमारी बाडी के अंदर गुस जाएगा, भुसने के बाद नंबर बढ़ाएगा, नंबर बढ़ाने के बाद हमारी बाडी रजिस्ट कर पाई तो ठीक, नहीं कर पाई तो क्या होगा, प्राब्लम क्रियेट होगी मलेरिया की, चीक है, सो यहां पर भी है malaria parasite के case में भी host जो होते हैं कौन-कौन host होता है और आपने देखा merchants पैर यह सै कि का host कौन-कौन होता है हमको बताइए गा malaria Before site के दो host कौन-कौन से होते हैं ठीक है संगहों नहीं इस अर्नी पैराशाइट हम दी उस्ट व्य ख़ूर प्रडेशन में क्या होता है धूरय प्रडेयसन और स्थीजम धूलों में क्या होता है नेकेटिव इंट्रॉट उगाही होगँ मतलब एक negative होगा और एक positive होगा ठिक है difference कहाँ था parasitizer में जो parasite होता है यह बहुत small होता है and host जो होता है यह big होता है यहाँ पे parasitizer में immediate killer यह नहीं होती है parasite है यह हमारे jur हमारे सर पे चिपक गया फिता किरीम हमारे body के अंदर चला गया कि स्वारी वह कई कुछ और अगया जि Barn करें तो हम किसी ऐख्यार्ग थे खिद्ध कर रहे थे तो प्लापमोडियम यह सब्सक्राइब लेकिन उसको फैलाने काम कूर करता है सक indifferent खिख है अब यह क्या क्रेंट पर यहां हम बता रहे थे कि कि जो ? सब्सक्राइब करने चाहे हमारे बाड़ी स्मूल है ठीक है लेकिन प्रेटेशन के के समें जो जो प्रेटर होता है ठीक है और जो प्रे होता है प्रे इन जनरल छोटा होता है इं जनरल कुछ उनल चोटके और प्रेडेटर जो होता है लाज होता है बहुत स्ट्रों मुहता है और यहां पर प्रेंड़ के में immediate killing होती है this is the difference major difference okay समझ रहें कि नहीं सो यह क्या करते हैं यह होस्ट की जो पैरा साइट होते हैं यह होस्ट की पैरा साइट होस्ट की जो fitness होती है ना होस्ट का जो fitness होता है कि इसको reduce करते हैं अगर अगर मेडिसीन की वज़े से मेडिसीन लेके इनको मारा नहीं गया लियर नहीं किया गया बॉडी से तो slowly slowly death will occur धीरे धीरे एक टाइम ऐसा आएगा कि जो और्गनीजम है वो मर जाएगा बच्चों के केस में यह बहुत केस आता है बच्चों के केस में ठीक है तो दे में रिद्यूस्ट इस सर्वाइबल ग्रोथ और रिप्रोडक्शन अब धी पोस्ट यह ध्यान रखिएगा रिद्यूस इट्स प्रपॉडेशन देंसिटी अरे जब यह सारी चीजह हो जाएंग तो पॉपलेशन देंसिटी तो अल्री कम हो जाएगा अब देखिए क्वेस्टन पूछ रहा है क्या दे माइट रेंडर दी होस्ट मूर वल्नरेबल टुदी प्रिदेशन बाइं मेकिंग देफ फिजिकली वीक यह भी क्वेस्टन है अगर हमारे उपर पैरासिटिक इंफेक्शन लगा हुआ हम दबाई नहीं कर रहा है तो हमारी बाड़ी धीरे धीरे वीक हो जाएगी तो माल लिजिए हम नेचर में है नेचर में ऐसा है कि पैरासिटिक इंफेक्शन भी हुआ है ठीक है हमारी बाड़ी वीक हो गई है और उसी समय प्रिडेटर की नजर हमारे उपर पढ़ गई वो दोडा लिया विल्कुल तेजी से तो डू यू बिलीव देट एन आइडियल पेरासाइट शुट बी एबल तो थ्राइब विदीन दी होस्ट विदाउट हार्मिंगे बड़ा इंपोर्टन क्वेश्चन है लेकिन अगर आप इसको समझ पाए अभी तक का कॉंसेप्ट तो फिर दिक्कत नहीं होगी लेकिन अगर अगर आपने कॉंसेप्ट ही नहीं समझा तो बहुत दिक्कत की बात है ठीक है समझ रहें कि नहीं बोल गया रहा है डू यू बिलीव बतलब आपको ऐसा लगता है कि कोई एक आइडियल सिच्वेशन हो सकते है कि कोई आइडियल पैरासाइट है और शुट भी एबल तो थ् ऐसा हो सकता है क्या लाजिक लगाई एच्छा अभी तक इतना कॉंसेट पढ़ाएं हम प्रुड़ा लाजिक लगाए अि सहता हो सकता है क्या ऐसा हो सकता है ना ना наша ना ना एसा नहीं होगा reason क्या है कि parascitism की being a parasite parascitism इसका criteria ही है criteria क्या है इसमें एक species को फाएदा होगा और दूसरी species को क्या होगा नुकसान होगा और अगर यहाँ पर ideal parasite आ गया जो कि host को harm ना करे host को harm ना करे तो यह कौन सा relation हो जाएगा positive and zero तो यह relationship ही change हो जाएगा यह parasitism रह कहा गया यह convert किसमें हो गया कॉमेंसलिजम में कॉमेंसलिजम में मीनिंग समझ में आए इस question का अगर ideal parasitic situation या parasite के कोई situation होगी तो exist नहीं करेगी क्यों ideal parasite हो ही नहीं सकता मतलब वो parasite है तो harm करेगा ही करेगा ठीक है यह relationship में convert हो जाएगा ना सिंपल सी बात है लाजिक है और कुछ नहीं लाजिक है ठीक है कि समझ रहें कि नहीं पैरासाइट डैट फीड ऑन दी एक्स्टर्नल ही हमने बता दिया है जो बॉड़ी के ऊपर फीड करते हैं उनको हम एक्टो पैरासाइट करते हैं जैसे मतलए हमारे ऊपर होती है ऐसे है क्या इनको in futuro हुआ होता है क्या है इक्टो पैरासीट कोपे और क्या है पैरर Green पाइस को फिर्ट बीकस कोटा को ही मतलब का मतलब क्या होती सायसे शेड़ से पदलाजबंटी होता है अमर का मतलब जो कभी न मरे ठीक है यह कभी इसकी डेथ नहीं होती है यह अजर अमर है समझ रहें नहीं आजर है भाई कसकुठा अमर बेल तीक है लाइट ग्रीन कलर का दिखेगा लेकिन इसमें क्लोरोफिल पिगमेंट नहीं होते आपको दिख जाए क्या बोलते हैं कस्कुठा सर्च करिए इमेज पर देखिए आपको दिख जाएगा आपने देखा जरूर होगा कहीं ने कहीं कस्कुठा कस्कुठा भी क्या है पैरासाइटिक प्लांट है पैरासिटिक प्लांट है यह कॉमनली फाउंड इन ग्रोइंग अंदी हेज प्लांट के ऊपर यह रहता है वहीं से यह नुट्रीशन अपना डिराइब करता है फीमेल मॉस्कुटो इस नौट कंसिडर्ड अपैरासाइट आल्दो इट नीड्स और ब्लड फॉर्ड रिप्रोड़क्शन काने एक्स्प्लेन वाई यह आपके लिए क्वेश्चन है ठीक है कि जो एनाफिलीज एनाफिलीज मॉस्कुटो है फीमेल जो मलेरिया के जो प्रो ठीक है आप सूचिए यह लाजिकल क्वेश्चन है आप हमको बताएंगे कमेंट सेक्शन में हम तो बता ही देंगे भाई इतने हम डंब नहीं है ठीक है हम बता देंगे डूनाट वरी अबाउट मी अब यह हमने एक टो की बात की दूसरा इसी का पोजिट क्या होता है इंड स्टाइन हो गया बाडी के अंदर होगा पस यह ध्यान रखना है एंडो का मतलब अंदर लाइफ साइकल आफ इंडो पैरसाइट और मोर कॉंप्लेक्स बीकॉज अप देर इक्स्ट्रीम स्पेसियलाइजेशन या इसको स्पेसियलाइजेशन आप बोले ठीक है इनका जो अनटमिकल फीचर है और इनका जो अनटमिकल फीचर है अब बहुत सिंप्लिफाइजेशन में है ताके इनको कोई दिक्कत ना हो किसी लेवल पर बॉड़ी के अंदर सर्चेन करने के लिए लास्ट है इसमें या बुरूड पैरासिटिजम D कोयल यह तेरी बोली तो पोल यह कुकु बड़ जो होती है यह अपना अंडा जो एक्स होता है यह जो होता है यहाँ पर इमानी जी जाला है किनका को ने अपना जाला बनाया हुआ जाला है तुछ पड़ा जो एक पर क्सका कोंग पर इस हाँ और स्रुवाद में इसलिए कुकु बड जो है घोसला नहीं बनाती है वो अपना अंटा जो है कोवव के घोसले में लिजा की रख देती ठीक है और वहाँ से hatching होती है hatching होती है और hatching के बाद कुछ दिनों तक तो पता ही नहीं चलेगा कि क्या है क्या नहीं है hatching के कुछ दिनों बाद जब तक separation होता है पता चलता है धिरे से वो निकल लेता है ठीक है तो यह कहानी है किसकी brood parasitism की बहुत ही फैसिनिटिक इग्जांपल है ठीक है लेकिन हम यहां पर इसको पहरा citizen बोल रहे है इसके उपर बहुत सारे रिसर्ट चल रहा है कि रियल में ऐसा है कि नहीं है ठीक है होता है कुकु अपना अंडा जो है कववे के घुसले में रखती यह तो अटल सकते हैं लेकिन बाकी चीज़ें इसकी फिनामेना जो अधर रिसर्च चल रहा है उसके चल रहा है बहुत सारे रिसर्च हमने इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाया था इसके पहले लेकिन वीडिय तो रिडियूस दी चांसे साथ ठीक है बर्ड मतलब कववा अगर डिटेक्ट कर ले तब तो गिरा देगा अंडे को लेकिन कर पाता है कववे को लगता है कि यह उसी का अंडा है ठीक है मतलब कववा इनको ठीक है और इसको पता चल जाए तो सही में देखके उसको बाहर ग अब हम लास्ट पढ़ेंगे कमेंसलिजम के बारे में ठीक है कमेंसलिजम छोटा-छोटा है लेकिन आज हमको लग रहा है कि इसको फिनिश सायद नहों पाए सुबब हम करेंगे तो डू वास्ट वीडियो मिलते हैं कि अच्ट वीडियो मिलते हैं